तो नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel the PCM vision में। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम लोग class 12 geography जो आप सभी का 9 अक्टूबर को वीकली टेस्ट होने वाला है उसके V V I viral M C Q question को डिस्कस करेंगे, जो कि आप सभी के बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और ये सब क्वेश्चन आप सभी के बोर्ड एग्जाम और वीकली टेस्ट एग्जाम में डायरेक्ट देखने को मिलेगा। तो वीडियो पर आप लोग अंत तक बने रहें और इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और एक एक करके सारे क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो देखिए बच्चों, पहला क्वेश्चन है कि सड़क परिवहन किस स्थलाकृति का उपयोगी साधन है। तो सड़क परिवहन के अंतर्गत आपका जितने भी सड़क में चलने वाली गाड़ियां हो गई, जैसे टू व्हीलर हो गया, फोर व्हीलर हो गया, ट्रक हो गया, बस हो गया, ये सारा कुछ आपका सड़क परिवहन के अंतर्गत आता है। तो जो सड़क परिवहन हो गया कौन से क्षेत्र के लिए सबसे उपयोगी साधन माना जाता है, जिसे हो गया आपका पठारी। पठारी क्षेत्र के लिए उपयोगी साधन माना जाएगा कि पहाड़ी से थोड़ा सा नीचे वाला जो क्षेत्र होता है उसको आपका पठारी क्षेत्र कहा जाता है, ठीक है। तो इसके लिए भी उतना उपयोगी नहीं माना जाता है। क्या पहाड़ी में आपका truck, two wheeler, four wheeler चल सकता है क्या? तो इस नहीं ना चल सकता है, तो इसके लिए भी आपका उपयोगी साधन नहीं माना जाता है। मरुस्थलीय, मरुस्थलीय का मतलब हो गया रेगिस्तान। क्या रेगिस्तान में आसानी से गाड़ियाँ चल सकती है क्या? नहीं ना चल सकती। तो रेगिस्तान के लिए भी आपका क्या सड़क परिवहन आपका उपयोगी साधन नहीं माना जाता है। उसके बाद है मैदानी। मैदानी क्षेत्र में आसानी से गाड़ियाँ चलती है, चाहे वो टू व्हीलर हो गया, फोर व्हीलर हो गया, तो ट्रक हो गया, ठीक है। जितने भी सड़क परिवहन होगी मैदानी क्षेत्रों में आसानी से चलते हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से चलते हैं। यहाँ पे रोड बनाने में भी दिक्कतें नहीं होती है। तो सड़क परिवहन के लिए जो आपका मैदानी स्थलाकृतियाँ होगी ये सबसे उपयोगी साधन माने जाते हैं, इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार मैदानी, ठीक है। समझ में आ गया होगा आसानी से। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन है कि पार महाद्वीपीय स्टुअर्ट महामार्ग किनके मध्य से होकर के गुजरता है? तो ये आपका डार्विन और मेलबर्न से होकर के गुजरता है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक डार्विन और मेलबर्न। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि संसार का कौन सा देश सड़कों की लंबाई में अग्रणी है, यानी कि संसार के कौन से देश में आपका सबसे ज़्यादा सड़कें पाई जाती है? तो सबसे ज़्यादा सड़कें आपका यूएसए यानी कि अमेरिका में पाया जाता है, इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक यूएसए। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि किस देश में रेल मार्गों के जाल का सघनतम घनत्व पाया जाता है, यानी कि सबसे ज़्यादा रेल मार्ग कौन से देश में पाया जाता है? तो ये आपका अमेरिका में ही पाया जाता है, यानी कि यूएसए में ही, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर तीन संयुक्त राज्य अमेरिका। अगर पूछे कि एक एक को सबसे लंबा रेल मार्ग कौन सा देश में पाया जाता है, तो सबसे लंबा रेल मार्ग आपका रूस में पाया जाता है, इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। और ये जो सबसे लंबा रेल मार्ग है इसका नाम क्या है, तो इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा, ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग, जिसकी लंबाई कितनी है दोस्त, तो इसे भी आप लोग याद रखिएगा नौ हज़ार दो सौ उनसठ किलोमीटर, ठीक है। और ये कहाँ पे पाया जाता है ये ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग? तो ध्यान रखना है आपका रूस में पाया जाता है, कंफ्यूज नहीं करना है, ठीक है। क्वेश्चन पूछे कि किस देश में रेल मार्गों के जाल का सघनतम घनत्व पाया जाता है, तो ये आपका हो जाएगा संयुक्त राज्य अमेरिका, ठीक है। अगर पूछे कि एक एक को सबसे लंबा रेल मार्ग है कौन सा देश में पाया जाता है, तो रूस में पाया जाता है, जिसका नाम है ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग और जिसकी लंबाई कितनी है नौ हज़ार दो सौ उनसठ किलोमीटर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि विश्व का व्यस्तम जलमार्ग है, यानी कि विश्व का कौन सा जाल जलमार्ग आपका सबसे बिजी जलमार्ग है, वहां से सबसे ज़्यादा पानी जहाजें पार होती है, तो ये आपका है उत्तरी अटलांटिक समुद्री मार्ग। यहाँ से आपका सबसे ज़्यादा पानी जहाजें पार होती है, ये सबसे ज़्यादा बिजी जलमार्ग है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, उत्तरी अटलांटिक समुद्री मार्ग। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि पनामा नहर जोड़ती है, तो ये जो आपका पनामा नहर है ये कौन से दो महासागरों को जोड़ती है, तो ये आपका प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर को जोड़ता है, इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर। और ये पनामा नहर कब बना था, तो इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा, ये आपका उन्नीस सौ चौदह में बना था और ये आपका पनामा देश में ही है, ठीक है। पनामा नहर कौन सा देश में है, तो पनामा एक देश का नाम है, उसी देश में है, ठीक है। और ये कब बना था, उन्नीस सौ चौदह में बना था। और ये पनामा नहर आपको कौन से दो महासागरों को जोड़ते हैं, तो याद रखिएगा प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि वृहद ट्रंक मार्ग होकर जाता है, तो जो आपका वृहद ट्रंक मार्ग है ये कौन से महासागर से होकर के जाता है, तो याद रखिएगा ये आपका उत्तरी अटलांटिक महासागर से होकर के जाता है, इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, उत्तरी अटलांटिक महासागर से होकर। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि स्वेज नहर निम्न में से किसे जोड़ती है। अभी हम लोगों ने देखा जो आपका पनामा नहर है, पनामा नहर किसको जोड़ता है, तो ये आपका प्रशांत महासागर को अटलांटिक महासागर से जोड़ता है। उसी प्रकार से जो आपका स्वेज नहर है ये कौन दो महासागरों को जोड़ता है, तो याद रखिएगा स्वेज महा स्वेज नहर आपका भूमध्य सागर और लाल सागर को जोड़ता है। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा। और ये स्वेज नहर कौन सा देश में है, तो याद रखिएगा स्वेज नहर आपका मिस्र में है, ठीक है। और इसके स्वेज नहर के निर्माण कब हुआ था, तो याद रखिएगा अठारह सौ उनहत्तर में। क्लियर है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि चैनल टनल जोड़ता है, तो चैनल टनल कौन से दो शहरों को जोड़ता है, तो चैनल टनल आपका ये लंदन को पेरिस से जोड़ता है, इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, पेरिस लंदन को जोड़ता है, ठीक है। पेरिस किसका राजधानी है, तो पेरिस आपका फ्रांस की राजधानी है और लंदन आपका इंग्लैंड की राजधानी है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि बिग इंच पाइपलाइन के द्वारा परिवहित किया जाता है, यानी कि जो आपका बिग इंच पाइपलाइन है इसके द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान क्या भेजा जाता है, तो इसके द्वारा पेट्रोलियम भेजा जाता है, पेट्रोलियम परिवहित किया जाता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, पेट्रोलियम। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के अस्तित्व के निम्न में से कौन से कारण है, यानी कि जो आपका अभी अंतर्राष्ट्रीय व्यापार होता है तो इसके अस्तित्व का क्या कारण हो सकता है? तो इसके अस्तित्व का कारण है उत्पादन में विशिष्टीकरण भी है, श्रम विभाजन भी है और तुलनात्मक लाभ भी है। यानी कि तीनों कारण है जिसके कारण अंतर्राष्ट्रीय व्यापार अभी अस्तित्व में है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार, उपयुक्त सभी। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ है, यानी कि W T O। W T O का मतलब क्या हुआ? World trade organisation. तो इसका मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय आपका स्विट्जरलैंड के जेनेवा में है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा जेनेवा। और ये विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ की स्थापना कब हुआ था? तो याद रखिएगा जनवरी जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था। ठीक है, इसे भी ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय में है, तो विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ है? अभी बताया है कि स्विट्जरलैंड की राजधानी जेनेवा में है। तो ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा जेनेवा स्विट्जरलैंड। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि विश्व व्यापार संगठन यानी कि डब्ल्यू टी ओ का गठन किस वर्ष हुआ था, इसकी स्थापना कब हुआ था? तो अभी कुछ देर पहले बताएं जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था। ठीक है, ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि निम्न व्यापार समूहों में से भारत किसका एक सह सदस्य है? तो भारत आपका साप्टा का सदस्य है। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा सह सदस्य। ठीक है, साप्टा का सह सदस्य है, ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा साप्टा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि आसियान का मुख्यालय खाली स्थान में स्थित है। तो आसियान का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? तो आसियान का मुख्यालय आपका इंडोनेशिया की राजधानी जाकार्ता में स्थित है। आसियान क्या है? तो ये आपका दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों का एक संगठन है जिसे आसियान कहा जाता है। और ये आसियान की स्थापना कब हुआ था? तो याद रखिएगा आसियान की स्थापना आपका उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ था। और ये आसियान में अभी कितने देश इसके सदस्य हैं? तो इसके दस देश सदस्य हैं। ठीक है, ध्यान रखिएगा, ये सारा क्वेश्चन पूछा गया है कि आसियान की स्थापना कब हुआ था, तो उन्नीस सौ सड़सठ में हुआ था। ठीक है, और ये इसमें अभी वर्तमान में कितने देश हैं? तो दस देश हैं। और ये आसियान का मुख्यालय कहाँ है? तो आपका इंडोनेशिया की राजधानी जाकार्ता में है। ठीक है, क्लियर है, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि दक्षिण अमेरिकी राष्ट्रों में से कौन सा एक ओपेक का सदस्य है, यानी कि इनमें से कौन सा देश आपका एक ओपेक का सदस्य है। ओपेक क्या है? तो जो आपका पेट्रोलियम उत्पादन करने वाले देश है उसका संगठन है आपका ओपेक। तो इनमें से कौन सा देश आपका ओपेक का सदस्य है? तो याद रखिएगा वेनेजुएला। ठीक है, वेनेजुएला आपका ओपेक का सदस्य है। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित महाद्वीपों में से किस एक से विश्व व्यापार का सर्वाधिक प्रभाव होता है? तो ये आपका उत्तरी अमेरिका से होता है, इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन उत्तरी अमेरिका। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि संयुक्त राज्य अमेरिका की प्रसिद्ध पेट्रोलियम पाइपलाइन कौन सी है? तो पहले भी मैंने देखा कि बिग इंच पाइपलाइन जो आपका है इससे आपका पेट्रोलियम आपका क्या होता है, प्रवाहित किया जाता है। तो ये आपका संयुक्त राज्य अमेरिका की आपका प्रसिद्ध पेट्रोलियम पाइपलाइन है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि उस रेल मार्ग को किस नाम से पुकारते हैं जो महाद्वीप के दोनों छोरों को मिलाता है तो उसे पार महाद्वीपीय रेल मार्ग या तो अंतर महाद्वीपीय रेल मार्ग के नाम से पुकारते हैं, ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि उत्तर अमेरिका की पश्चिमी तट पर स्थित किसी एक प्रमुख समुद्री पतन का नाम बताइए। तो ये आपका हो जाएगा बैंकोर या तो सैन फ्रांसिस्को, इसे ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि उस तेल पाइपलाइन का नाम बताइए जो मेक्सिको की खाड़ी के तेल के कुओं को संयुक्त राज्य अमेरिका के पूर्वी उत्तर पूर्वी राज्यों से मिलाती है। तो ये आपका बिग इंच पाइपलाइन है, ध्यान रखिएगा। बिग इंच पाइपलाइन जिससे पेट्रोलियम प्रभावित किया जाता है, अमेरिका का प्रसिद्ध पाइपलाइन है जो कि आपका मेक्सिको की खाड़ी से तेल के जो कुएं हैं वहाँ से तेल को क्या करता है, तो जो आपका अमेरिका है अमेरिका के उत्तर पूर्वी राज्यों तक भेजता है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि उस रेल मार्ग को किस नाम से पुकारते हैं जो महाद्वीपीय के दोनों छोर को मिलाता है। तो पहले भी एक क्वेश्चन हो गया, तो वैसे रेल मार्ग को आपका, आपका पार महाद्वीपीय रेल मार्ग या तो अंतर महाद्वीपीय रेल मार्ग के नाम से पुकारते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था मैंने आप सभी को करवा दिया। ये आपका बोर्ड एग्जाम और जो आपका 9 अक्टूबर को आपका वीकली टेस्ट एग्जाम है, ये दोनों की दृष्टि से यहाँ से आपका क्वेश्चन देखने को मिलेगा। वीकली टेस्ट एग्जाम में तो अधिकतर क्वेश्चन आपका इसी जो मैंने एक वीडियो बनाया है उसी से देखने को मिलेगा, और बोर्ड एग्जाम में यहाँ से आपका 2 से 3 क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर आप लोग वीकली टेस्ट नहीं देते हैं फिर भी पढ़िए, क्योंकि यही सब क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में देखने को मिलेगा। और हाँ, आपका वीकली टेस्ट का क्वेश्चन हो सके तो आप लोग भेज दीजिएगा, मैं उस क्वेश्चन को आपसे आपका आंसर के यहाँ पे इस चैनल के माध्यम से अपलोड कर दूंगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जोहार झारखंड।